कोरोना वाइरस को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है इरान में कोरोना वाइरस से संक्रमित 16 लोगों की मौत हो चुकी है और बड़ी बात ये है कि इरान के सभी शहरों में कोरोना फैल चुका है इरान की हेल्थ मनिस्ट्री ने अलर्ट भी जारी कर दिया है अब ये रहसमय वाइरस चीन से बहार अपने पाउं पसारने लगा है इरान के अलावा इटली और साउथ कोरिया में भी इस वाइरस से 12-12 लोगों की मौत हो चुकी है और ये सभी मौते पिछले दो दिनों में हुई है वाइरस से संक्रमित लोगों की संक्या लगातार बढ़ रही है इसको देखते हुई कोरिया सरकार ने देश भर में Health Emergency Declare कर दी है वहीं कोरिया की सरकार ने कड़े कदम उठाते हुए कहा है कि अब हर जोर कोशिश की जाएगी कि बाहर की कंट्री से अब कोई भी infected लोग कोरिया में ना आ सके उनका इशारा चाइना की तरफ है आप सभी बने रहें मेरे साथ वीडियो के end तक वीडियो के end में बताऊंगी कि कोरोना वाइरस का नाम COVID-19 कैसे पड़ा अच्छी कबर ये है कि चीन में कोरोना वाइरस के नए केसिस में अब काफी कमी आने लगी है लेकिन अब बाकी की एशिन कंट्री जैसे कि साउथ कोरिया, इरान और जपान में केसिस लगातार बढ़ रहे हैं पिछले दो ही दिनों में कोरिया में वाइरस से इंफेक्टेड लोगों की संक्या डेट सो से बढ़कर ग्यारा सो चालिस हो गई है वहीं जपान में 852, इटली में 323 और इरान में 55 लोग इस वाइरस से संक्रमित हो गए हैं कोरोना वाइरस के फैलते प्रकोप को देखते हुए भारत सरकार ने चार नए देश नेपाल, इंडोनेशिया, वाइतनाम और मलेशिया से आने वाले सभी पसेंजर्स को स्क्रीन करने के आदेश दिये हैं इसका मतलब यह हुआ अगर किसी भी इंडियन पसेंजर्स को कोरोना वाइरस के सिम्टम्स मिलें तो 14 दिनों तक क्वरेंटाइन में रखा जाएगा और फॉरन नाशनल्स को अपनी कंट्री डिपोर्ट कर दिया जाएगा चाइना, हौंग कॉंग, जिपान, साउथ कोरिया, थायलेंड और सिंगापूर से आने वाले सभी पसेंजर्स को तो पहले से ही स्क्रीन किया जा रहा था साथ ही भारत सरकार ने सभी सिटिजन्स को ट्रैवल एडवाईजरी भी जारी की है कि सिंगापूर में नौन एसेंशल ट्रैवल करने से बची है मतलब, unless and until कोई बेहत जरूरी काम हो, जैसे कोई बिसनस मिटिंग एट सेक्टरा, सिंगापूर ट्रैवल मत कीजिए ये एडवाईजरी इसले भी जारी की है क्योंकि भारत से सिंगापूर बहुत से लोग घूमने के लिए जाते हैं भारत सरकार कोई चांस नहीं लेना चाहती, कोई धील नहीं बरतना चाहती क्योंकि पता है इंडिया में अगर ये फैल गया तो रोकना मुश्किल हो जाएगा बहतर है टाइम रहते सबी एतिहात कदम उठाएं जाएं आए सुनते हैं हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्श वर्दन जी का क्या कहना है भारत की कोरोना से निपटने की तैयारी को लिए कोरोना वारस के संदर्व में भारत सरकार ने सारे दुनिया में सबसे पहले अक्शन लेना शुरू किया विश्व स्वास्ति संगठन से भी जब उसने कहा कि यह इंटरनेशनल हेल्थ एमर्जनसी है उसके भी दो हफ्ता पहले हमने काम शुरू कर दिया था और देश के अंदर आज चार लाग से उपर तो हम पैसेंजर्स को जो चाइना से आ रहे हैं उनको सारे अपने एरपोर्ट्स पर स्क्रीन कर चुके हैं चेस्षोपैतालिस जो बच्चों को वहां से लेके आये उनको भी यहां कॉरेंटाइन में रखके उनको भी डिस्चार्ज कर चुके हैं तीन जो पॉजिटिव केसी आये उनको भी ठीक करके डिस्चार्ज कर चुके हैं हमने प्रयाप्त प्रयास पहले दिन से किये उसका नतीजा यह है कि 135 करोड के देश में केवल तीन पॉजिटिव केस आए वो भी ठीक होके डिश्चार्ज हो चुके हैं मैं देशवासियों को केवल इतना कहना चाहता हूं कि आप प्रिकॉशन्स की दृष्टी से अभी पूरी तरह से सतरक रहे हैं अपनी ट्रेवल एडवाइजरी हमने इस तरह की दिये हैं बहुत जल्दी जो जापान के अंदर शिप के ओपर लोग हैं उनका क्वारंटाइन पूरा होने के बाद उनको भी भारत में लाएंगे तो भारत के लोग निशिंत रहें पिर सबसे बड़ी बात की जो अववाएं फैलती है यह आजकल जो वाट्सेप के ओपर जो कहते हैं वाइरल हो गया वाइरल ये खबर वाइरल हो गई है तो हर एक खबर जो वाइरल होती है वो सच नहीं होती है उन में से बहुत सारी जो अब जान लेते हैं कोरणा वाइरस का नाम कोविट-19 कैसे पड़ा आपको पता ही होगा कोरणा वाइरस किसी एक पर्टिकुलर वाइरस नहीं बलकि सार्ड्स, सिवीर एक्यूट रेस्पिरेटरी सेंड्रॉम और मर्स, मिडल इस्ट रेस्पिरेटरी सेंड्रॉम जैसे अब साइंटिस्ट ने इसका नाम बदलकर कोविट-19 कर दिया है जिसमें CO stands for Corona, VI stands for Virus, D stands for Disease and 19 मतलब कि 2019 में ये पहली बार आया था आप सब में से बहुत से लोग मेरी वीडियोस देखते हो लेकिन अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है क्यों कर दो ना यार फ्ली सब्सक्राइब मेरे द्वरा दी कई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताना और अगर कोई improvement का scope हो तो वो भी कमेंट करके जरूर बताना मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में until then अपना और अपने को ख्याल रखे उन्हें धेर सारा प्यार करें